चलो दोस्तों, शुरू करते Kauve ka Mahal। प्यारे बच्चों, बहुत पुराने समय की बात है। एक गांव में शारदा नाम की एक गरीब स्त्री रहती थी। एक छोटी सी लड़की चित्रा को छोड़कर उसका दुनिया में कोई और नहीं था। चित्रा बड़ी ही सुंदर और भोली थी, इसलिए हर आदमी उसे बहुत प्यार करता था। इस सभागिन शारदा के घर में चित्रा के रूप में तो चांद खिला है। एक दिन चित्रा की माँ ने थोड़े से चावल एक थाली में डालकर सुखाने के लिए धूप में रख दिए। बेटी, तुम यहीं बैठकर चावलों की रखवाली करो, तब तक मैं घर की सफाई कर लूँ। ध्यान रहे कोई चिड़िया आदि आकर इन्हें न खा जाए, वरना हम दोनों को को ही आज भूखा रहना पड़ेगा। ठीक है माँ। फिर थाली से फिर चित्रा थाली से थोड़ी दूर बैठ गई और चिड़ियों को उड़ाने लगी। सी सी। अभी चित्रा को चावलों की रखवाली करते थोड़ी ही देर हुई थी कि एक बड़ा विचित्र कौवा उड़ता हुआ वहां आया, जिस, जिसकी चोंच चांदी की थी और पंख सोने के थे। कांव कांव। और वह थाली के पास बैठकर मौज से चावल खाने लगा। बीच बीच में वह चित्रा की ओर देखकर हंसने लगता था। उस कौवे को अपने चावल खाते देख चित्रा की सुंदर एवं बड़ी बड़ी आंखों में आंसू आ गए। आ मैं क्या करूं, वह तो सारे चा वह तो सारे चावल खाए जा रहा है और मैं चाहकर भी उसे उड़ा नहीं पा रही हूँ और और वह मेरी इस मजबूरी पर हंस रहा है। यदि वह सारे चावल खा गया तो न केवल मुझे माँ की डांट खानी पड़ेगी, बल्कि हम दोनों को भूखे भी सोना होगा। जब नन्ही चित्रा काफ़ी कोशिश करने के बावजूद भी उसे उड़ा पाने की कोशिश करने में सफल नहीं हुई तो हे कौवे देवता भैया, हे कौवे भैया, इन चावलों को मत खाओ। मेरी माँ बहुत गरीब है, उसके लिए ये चावल भी बहुत कीमती हैं। यदि तुमने ये सारे चावल खा लिए तो मेरे साथ साथ मेरी माँ को भी भूखा रहना पड़ेगा, और फिर भी यदि तुम तुम्हें अपना पेट भरना ही है तो मेरे हिस्से के खा लो। चित्रा की बात सुनकर सोने के पंख वाले कौवे ने बड़े स्नेह के साथ उसकी ओर देखा। तुम बहुत भोली हो भोली हो तुम भोली और अच्छी लड़की हो। मैंने तुम्हारे जितने चावल खाए हैं उसकी कीमत मैं तुम्हें दे दूंगा। तुम कल सुबह सूरज निकलने से पहले गांव के बाहर बड़े नीम के पेड़ के पास आ जाना। यह कहकर कौवा उड़ गया। आह, कितना भला कौवा है, मेरी बात मान ली। कुछ देर बाद जब चित्रा की माँ घर का काम काज निपटाकर बाहर आई और चावल कम देखे तो वह एकदम चित्रा पर बरस पड़ी। अरे निकम्मी, मैंने तुझे यहाँ चावलों की रखवाली के लिए बिठाया था और तू खेलती रही। अब बता, इन चुट इन चुटकी भर चावलों से हम दोनों का पेट कैसे भरेगा? मुई तू पैदा होते ही मर क्यों नहीं गई? आ मैं मुझे मत मारो माँ, इसमें मेरा कोई दोष नहीं। और रोते रोते चित्रा ने सारी बात बता दी। परंतु माँ ने उसकी एक न सुनी और उसे मारती पीटती रही। यदि पास पड़ोस के लोग बचाने न आ जाते तो शायद वह उस दिन चित्रा को मार ही डालती। यदि तुम लोग यदि अरे तुम लोगों ने इसे क्यों बचा लिया? छोड़ो इसे, आज मैं इसे जमीन में जिंदा गाड़ दूंगी। मुई ने मुझे जन्म से ही परेशान कर रखा है। अब गुस्सा थूक दो, धूप थूक भी दो शारदा बहन, जो होना था वह हो गया।
वह तो ठीक है भैया, लेकिन इसकी कहानी तो सुनो। कहती है, जिस कौवे ने चावल खाए वह कौवा कल चावलों की कीमत दे देगा और उस कौवे के पंख सोने के और चोंच चांदी की थी। माँ, मैं झूठ नहीं बोल रही, मेरी बात का विश्वास करो माँ। हूँ। ठहर मुई, झूठ बोलने से अब भी बाज नहीं आएगी तू, अभी बताती हूँ। अब छोड़ भी ना, अब छोड़ो भी ना बहन, तुम इसे पहले ही बहुत पीट चुके हो चुके हो, अब क्या इसकी जान ही ले लेने का इरादा है? हाँ बहन, अब शांत हो जाओ, तुम्हें चावलों के जाने का ही दुख है न? आओ मुट्ठी भर चावल मैं तुम्हें दिए देती हूँ। उस स्त्री की बात सुनकर शारदा यानी चित्रा की माँ का क्रोध कुछ शांत हुआ और वह पैर पटकती हुई वहाँ से चली गई। तुम रो मत बेटी, आओ मेरे साथ घर चलो, मैं तुम्हें पेट भर भोजन कराऊंगी। नहीं चाची, जब तक मैं कौवे भैया से चावलों की कीमत लाकर माँ को नहीं दे दूंगी, अन्न और जल ग्रहण नहीं करूंगी। माँ ने मुझे झूठा कहा ना, अब मैं माँ को अपनी सच्चाई का विश्वास दिलाकर ही रहूंगी। हूँ। फिर चित्रा जाकर बिस्तर पर पड़ गई और बिना कुछ खाए पिए रोते रोते ही सो गई। दूसरे दिन भोर होने से पहले ही वह उठी और गांव से बाहर उस नीम के पेड़ की ओर चल पड़ी जिसके विषय में कौवे ने उसे बताया था। यदि कौवे भैया की बात झूठी साबित हुई तो मैं वापस घर नहीं लौटूंगी, किसी कुएं में डूब कर जान दे दूंगी। काफ़ी देर तक चलते रहने के पश्चात चित्रा गांव से बाहर एक बड़े से नीम के पेड़ के पास जा पहुंची और उस पेड़ की पत्तियों के बीच झांका। सोने का एक छोटा सा महलनुमा घोंसला बना हुआ था वहाँ। तभी चित्रा, आह कितना सुंदर महल है, तो क्या कौवा भैया इसी महल में रहता है? अभी चित्रा आश्रय में खड़ी हुई उस महल को देख ही रही थी कि वही विचित्र कौवा महल के द्वार पर आया। आह बहन, तुम आ गई, लेकिन नीचे क्यों खड़ी हो, ऊपर आ जाओ और ठहरो, मैं तुम्हारे आने के लिए सीढ़ी लटकाता हूँ। बोलो, तुम्हें सोने की सीढ़ी चाहिए, चांदी की या तांबे की? मैं गरीब माँ की बेटी हूँ, इसलिए मैं सिर्फ तांबे की सीढ़ी लट, लटकाने की ही कह सकती हूँ। कौवे ने सीढ़ी नीचे लटका दी। अरे मैंने तो तांबे की सीढ़ी के लिए कहा था, यह तो सोने की है। और वह ऊपर चढ़ने लगी। ऊपर पहुंचने पर, आओ बहन, पहले मैं तुम्हें अपने महल में घुमा दूं। नहीं कौवे भैया, मेरे पास समय नहीं है, तुम्हें चावलों की कीमत देने के लिए कहा था, तुमने चावलों की कीमत देने के लिए कहा था, वह दो, मुझे जल्दी ही घर वापस लौटना है। हाँ हाँ, वह कीमत भी दूंगा, लेकिन पहले मेरा महल देखकर कुछ खा पी तो लो। अरे अरे बहन, यह तुम्हारी आंखें क्यों सूजी हुई हैं? तभी कौवा चित्रा की सूजी हुई आंखें देखकर चौंक उठा। तुमने हमारे चावल खा लिए थे ना, इसलिए माँ ने मुझे बहुत मारा। ओ, क्या तुमने अपनी माँ को बताया नहीं कि मैं उसकी कीमत चुका दूंगा? बताया था, लेकिन माँ को मेरी बात पर विश्वास नहीं हुआ। वे समझती हैं कि मैं उन्हें कोई मनगढ़ंत कहानी सुना रही हूँ।
वो मेरी वजह से तुम्हें इतना दुख उठाना पड़ा, यह सुनकर मुझे बहुत दुख हुआ है। लेकिन तुम चिंता न करो मेरी बहन, मेरी अच्छी बहन, जब तुम्हारी माँ को मेरे खाए चावल की पूरी कीमत मिल जाएगी तो उसका न केवल गुस्सा खत्म हो जाएगा, बल्कि वह तुम्हारी सच्चा, सच्चाई को जानकर तुम्हें बहुत प्यार भी करेगी। आओ मैं तुम्हें अपना महल दिखाता हूँ। कौवे की बात सुनकर चित्रा के मन को कुछ तसल्ली हुई और वह कौवे के साथ घूम घूम कर उसका आश्चर्यजनक स्वर्ण महल देखने लगी। जब चित्रा सारा महल देख चुकी तो वो ठीक है, चलो। बहन, तुमने कल रात से कुछ खाया नहीं है, मैं समझता हूँ इस समय तुम्हें काफ़ी भूख लगी होगी। आओ चलकर भोजन करते हैं, तुम्हारे इंतज़ार में मैंने भी कुछ नहीं खाया है। वो ठीक है, चलो। कौवा उसे लेकर अपने खाने के कमरे में पहुँचा। हाँ बहन, अब बताओ तुम सोने की थाली में भोजन करोगी या चांदी की थाली में अथवा तांबे की थाली में? मैं तो गरीब माँ की गरीब बेटी हूँ भैया, सोने और चांदी की थाली में भोजन करने की तो मैं कल्पना भी नहीं कर सकती। मुझे तांबे की थाली में ही खाना दे दो। लेकिन चित्रा को यह देखकर बहुत आश्चर्य हुआ कि कौवे ने उसे सोने की थाली में भोजन परोसा और भोजन भी इतना स्वादिष्ट था कि चित्रा ने जीवन में पहले कभी नहीं खाया था। तब चित्रा का पेट पूरी तरह भर गया। जब चित्रा का पेट पूरी तरह भर गया, तुम बहुत अच्छी हो बहन, मेरी इच्छा तो यह कि तुम हमेशा मेरे पास रहो, लेकिन तुम्हारी माँ को भी तुम्हारी ज़रूरत है, इसलिए तुम्हें साँझ ढलने से पहले ही घर लौट जाना चाहिए, वरना वह व्यर्थ ही तुम्हारे लिए चिंतित होगी। आओ मैं तुम्हें तुम्हारे चावलों की कीमत दे दूँ। हाँ, मैं भी यही कहना चाहती थी, चलो। तो कौवा चित्रा को एक ऐसे कमरे में ले गया जहाँ तीन बक्से रखे थे। उन बक्सों में सोने का बक्सा सबसे बड़ा था, चांदी का उससे छोटा और तांबे का सबसे छोटा था। बहन, तुम इनमें से एक बक्सा चुन लो, घर जाकर उसे अपनी माँ को दे देना और कहना मैंने चावलों की कीमत के रूप में तुम्हें यही दिया है। ठीक है, लेकिन हमारे चावल बहुत ज़्यादा नहीं थे तो मैं उनका मूल्य भी ज़्यादा नहीं लूँगी। यह सबसे छोटा तांबे का बक्सा ही हमारे लिए काफ़ी रहेगा। कौवे ने तांबे का बक्सा देखकर कौवे ने तांबे का बक्सा देकर चित्रा को प्यार से अपने महल से विदा किया। चित्रा सोने की सीढ़ियों से उतरकर उस छोटे से तांबे के बक्से को लेकर खुशी खुशी अपने घर की ओर चल पड़ी। घर पहुंचकर चित्रा ने सारी बात अपनी माँ को सुनाई और वह बक्सा उसे दे दिया। तेरी तो कोई बात मेरे पल्ले नहीं पड़ रही, सब शेख चिल्लियों की कहानी जैसी लगती है। ठहर, मैं पहले इसे खोल कर देखती हूँ, फिर विश्वास करूँगी कि तू झूठ बोल रही है या सच। माँ ने बक्से को जमीन पर रखकर जैसे उसका ढक्कन ऊपर उठाया, दोनों माँ बेटी की आंखें आश्चर्य और खुशी से फटी की फटी रह गई। हाँ, हीरे इतने सारे! बेटी, तेरी बात सच निकली। आज हम बहुत बड़े अमीर हो गए। अब हमें कभी फाके नहीं कर, करने पड़ेंगे और आराम की ज़िंदगी जिएंगे। मेरी अच्छी बेटी, मुझे माफ़ कर दे, मैंने अनजाने में तुझे इतने दुख दिए। ऐसा न कहो मेरी अच्छी माँ, तुम तो बहुत बहुत प्यार करती हो, तुम तो मुझे बहुत बहुत प्यार करती हो। कुछ ही दिनों में चित्रा की माँ ने उन हीरों को बेचकर झोपड़ी की जगह पर एक आलीशान मकान बनवा लिया और दोनों माँ बेटी आनंदपूर्वक रहने लगी।
उसी गाँव में चित्रा चित्रा के घर के सामने वाले मकान में एक बुढ़िया अपनी पोती के साथ रहती थी। वह गरीब तो नहीं थी, लेकिन बहुत ही लालची और ईर्ष्यालु थी। पता नहीं इस भिखारिन शारदा के हाथ ऐसा कौन सा जादुई पिटारा लग गया कि यह रातों रात धनवान बन गई। इसका राज मैं जानकर ही रहूँगी। बहुत कोशिश करने के बाद उसने उनके अमीर होने के रहस्य का पता लगा ही लिया। तो शारदा बहन, क्या तुम यह कहना चाहती हो कि यह सब कुछ एक विचित्र कौवे की मेहरबानी से हुआ है, जिसने तुम्हारे चावल खाए थे? हाँ बहन, यह बिल्कुल सच है, वरना इतना पैसा भला हमारे पास कहाँ से आता। दूसरे दिन बुढ़िया ने भी एक थाली में चावल भरकर धूप में सुखाने के लिए रख दिए और अपनी पोती को उनकी रखवाली के लिए पास में बैठा दिया। इस इस चलो भागो यहाँ से। सुमित्रा बहुत आलसी थी। थोड़ी देर तक तो वह चिड़ियों को उड़ाती रही, फिर थक कर पास के ही एक पेड़ के नीचे बैठकर ऊँघने लगी। पक्षी उचित अवसर देखकर देख आकर उसके चावलों को खाने लगे। जब पक्षियों ने आधे से भी ज़्यादा चावल खा डाले तो वही विचित्र कौवा वहाँ आया और चाव से चावल खाने लगा। कुछ देर बाद जब अचानक सुमित्रा की नींद टूटी और उसने एक विचित्र कौवे को अपने चावल खाते देखा तो वही वहीं से चिल्लाकर अपनी दादी के सिखाए वाक्यों को दोहराने लगी। एक कौवे के बच्चे, जो चावल तुमने खाए हैं तुम्हें उनकी कीमत देनी होगी, वरना मैं तुम्हें पत्थर मार मार कर मार दूँगी। हमें ये चावल मुफ़्त में हमें ये चावल मुफ़्त में ही नहीं मिले हैं जो तुम इस तरह इन्हें खाए जा रहे हो। अरे यह तो बड़ी बदतमीज और घमंडी लड़की मालूम पड़ती है। कौवे को सुमित्रा के भद्दे व्यवहार पर क्रोध तो बहुत आया बहुत आया, लेकिन फिर भी अच्छी लड़की, मैं तुम्हें चावलों की कीमत दूँगा। तुम्हें कल सुबह सूरज निकलने से पहले उस बड़े नीम के पेड़ के नीचे आ जाना जो गाँव के बाहर है, वहाँ मैं तुम्हें कुछ दूँगा। क्या सच? कहकर कौवा उड़ गया। वह अब चलकर दादी को बताऊँ, जैसा उसने कहा था मैंने वैसा ही कर दिया। इसके बदले दादी ने मुझे पाँच रुपये देने के लिए कहा था, वह भी वसूल करूँ। सुमित्रा ने जब घर में जाकर अपनी दादी को वह सारी बात बताई तो उसका भी चेहरा प्रसन्नता से खिल उठा। वाह बेटी, तूने तो कमाल वाह बेटी, तूने तो वास्तव में कमाल कर दिया, यह ले पाँच रुपये। और अब सुन, जब कौवा तुझे अपने महल में ले जाए तो उससे तुम सोने का संदूक ही मांगना। ठीक है दादी अम्मा, लेकिन इस काम के मैं तुम्हें तुमसे दस रुपये लूँगी। हाँ हाँ बेटी ज़रूर दूँगी। हाँ हाँ बेटी दूँगी, ज़रूर दूँगी। वह रात दादी और सुमित्रा ने किसी तरह काटी और अगले दिन भोर होने से पहले ही दादी ने सुमित्रा को उठाकर गाँव से बाहर नीम के पेड़ के पास भेज दिया। उस समय कौवा अपने महल में सो रहा था। एक कौवे मैं आ गई हूँ, अब मुझे मेरे चावलों की कीमत दे दो, मेरे पास यहाँ रुकने के लिए ज़्यादा वक्त नहीं है।
सुमित्रा की कड़वी आवाज़ सुनकर कौवे की नींद टूट गई और उसे सुमित्रा पर फिर एक बार बहुत क्रोध आया, लेकिन जरा ठहरो लड़की, मैं नीचे तांबे की सीढ़ी लटका देता हूँ, तुम्हें उस पर चढ़कर ऊपर आना होगा। तांबे की सीढ़ी पर चढ़ने से तो मेरे हाथ छिल जाएँगे, मुझे तो सोने की सीढ़ी चाहिए। अफसोस कि इस समय मेरे पास तांबे की ही सीढ़ी है। और सुमित्रा को तांबे की सीढ़ी पर ही चढ़कर जाना पड़ा। कौवे ने उसे चित्रा की तरह चित्रा की तरह ही पहले अपने महल में घुमाया, फिर खाने के समय सुमित्रा द्वारा सोने की थाली में खाना परोसे जाने के कहने के बावजूद भी कौवे ने उसे तांबे की थाली में ही खाना परोसा। उसके बाद वह उसे कमरे में ले गया जहाँ सोने और चांद सोने चांदी और तांबे के तीन बड़े छोटे बक्से रखे हुए थे। सुनो लड़, सुनो लड़की, तुम इन तीनों बक्सों में से एक बक्सा चुन लो, जो चुनो उसे ले जाकर अपनी दादी माँ को दे देना और कहना कि चावल की कीमत मैंने इस बक्से के रूप में चुकाई है। ठीक है, तो मैं उन चावलों के बदले यह बड़ा सोने का बक्सा लिए जाती हूँ। कहकर सुमित्रा ने उसे सोने के सुमित्रा ने उस सोने के संदूक को उठाया और बिना कौवे का धन्यवाद अदा किए ही महल से नीचे उतरकर अपने घर की ओर चल पड़ी। हूँ, वह मूर्ख कौवा समझता है कि मुझे तांबे का मामूली सा बक्सा देकर टाल देगा, लेकिन मैं इतनी मूर्ख नहीं। घर पहुंचकर जब उसने अपनी दादी को सारा किस्सा बताते हुए सोने का बक्सा दिया तो दादी की भी खुशी का ठिकाना न रहा। शाबाश बेटी, अब देखना हम कितने धनवान हो जाते हैं। वह भिखारिन शारदा हमारी उन्नति देखकर जल भुन मरे जल भुन मरेगी। लेकिन जैसे ही उन्होंने सोने के संदूक को खोला, उनके कंठ से भय मिश्रित चीखें निकल गई। हाय सांप दादी, सांप दादी माँ बचाओ। तभी सांप फुफकारता हुआ संदूक से निकलकर उन दोनों की ओर झपटा। भय से ग्रस्त दादी और पोती अपनी जान बचाने के लिए घर छोड़कर नाक की सीधा में नाक की सीध में भागती चली गई और उन्हें इस बात का भी पता नहीं चला कि कब वे गाँव की सीमा से बाहर निकल गए और कहाँ दौड़े चले जा रहे हैं। उसके बाद वे फिर उन्हें कभी उसके बाद से फिर उन्हें कभी किसी ने उस गाँव में नहीं देखा। सच सच बच्चों, सच प्यारे बच्चों, ईर्ष्या और लालच एक सांप की तरह ही है। जिस तरह सांप दूध पिलाने वाले को भी डस लेता है, उसी तरह ईर्ष्या और लालच भी अपने से प्रेम करने वालों को एक दिन तलाश कर अप, अपने से प्रेम करने वालों को एक दिन तबाह कर देते हैं। समाप्त दोस्तों, अच्छी लगे तो ज़रूर लाइक सब्सक्राइब करना।